गुड मॉर्निंग, KP COLLEGE की ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम होम साइंस के द्वितीय प्रश्न पत्र यानी कि nd paper के अंदर मातृकला एवं शिशु कल्याण, इसके अंदर हम से-, फर्स्ट चैप्टर जो हमारा है प्रजनन संस्थान के बारे में पढ़ेंगे। कल तक हमने जो पढ़ा था इससे पहले की क्लास में, अ, पुरुष प्रजनन तंत्र के बारे में पढ़ा था। अ, उसके अलावा हमने कल स्त्री प्रजनन तंत्र पढ़ा था जिसमें हमने स्त्री के बाहरी प्रजनन अंगों के बारे में पढ़ा। आज हम, अ, स्त्री के जो आंतरिक प्रजनन अंग हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर देखा जाए जो आंतरिक प्रजनन अंग है उसमें आता है गर्भाशय। गर्भाशय जैसे कि नाम से ही हम पता लगा सकते हैं कि गर्भाशय यानी कि जिस जगह पे गर्भ का ठहरना होता है, गर्भ ठहरता है, वह स्थान गर्भाशय होता है। अब गर्भाशय के बारे में हम पढ़ेंगे। अगर देखा जाए गर्भाशय का जो आकार है वो नाशपाती के आकार का होता है। यह एक खोखला अंग कहा गया है। खोखला अंग इसलिए कहा गया है क्योंकि इसमें, अ, एक जगह पाई जाती है, इतना स्थान इसमें पाया जाता है कि इसमें एक गर्भ का रोपण हो सके और जैसे जैसे उस गर्भ का रोपण होने के बाद वह शिशु में बदलता है और शिशु का पूरा विकास होता है, वैसे ही ये गर्भाशय फैल के उस शिशु के विकास के लिए पूरा अपना योगदान देता है। अब यूँ कहा जाए कि यह एक जैसे कि गर्भाशय जो है वो श्रोणी में व्यवस्थित होता है, यानी कि महिलाओं की जो कमर वाला जो हिस्सा है उससे नीचे की ओर ये पाया जाता है, श्रोणी मेखला से नीचे की ओर। यह जो है श्लेष्मिक कला और मांसपेशियों का बना हुआ रहता है, यानी कि, अ, इसको देखा जाए तो ये पूर्ण रूप से मांसपेशियों का बना हुआ है। यह ऊपर की ओर अंडवाहिनी नलिका से जुड़ा हुआ रहता है। अगर अंडवाहिनी नलिका यानी कि या डिंबवाहिनी नलिका कहा जाए तो दोनों एक ही है। अ, जो ये गर्भाशय है ये ऊपर से अंडवाहिनी नलिका यानी कि डिंबवाहिनी नलिकाओं से जुड़ा हुआ है और नीचे की ओर अगर देखा जाए तो ये पूर्ण रूप से योनि में खुलता है, जो इधर हम देख सकते हैं डायग्राम में। इसके पीछे मलाशय यानी कि इसके पीछे की ओर मलाशय पाया जाता है और इसके सामने की ओर मूत्राशय पाया जाता है। गर्भाशय का जो नीचे का संकरा भाग है वह ग्रीवा कहलाता है, यानी कि जो ये गर्भाशय है हमारा, इसका जो निचला हिस्सा है इस तरीके से हम देख सकते हैं, यहाँ एरो किया हुआ है। आ, ये जो हिस्सा है ये ग्रीवा है, यानी कि इसको, आ, एक तरीके से इसका जो मुख वाला भाग हम कह सकते हैं। ग्रीवा बाहर की ओर होती है और योनि से और भीतर की ओर गर्भाशय में खुलती है, यानी कि बाहर से ये योनि की ओर है और अंदर ये गर्भाशय की ओर खुलती है। ये जो हमारा गर्भाशय वाला हिस्सा है, गर्भाशय अगर देखा जाए तो एक मांसल अंग है, यानी कि मांसपेशियों का बना हुआ होता है। जो सगर्भता के समय, सगर्भता यानी कि प्रेगनेंसी के समय अगर देखा जाए तो ये गर्भाशय अपने आप में फैल जाता है और शिशु को एक जगह ग्रहण करने का लिए स्थान प्रदान करता है। उसके अलावा जब शिशु का जन्म होता है तो जन्म के समय यही गर्भाशय जो है संकुचित होकर और फैल कर वापस उस पर एक दबाव डालता है और उस भ्रूण के को जन्म के लिए अपना पूरा योगदान भी देता है। गर्भाशय की जो पेशी है उसको गर्भाशय पेशी कहते हैं। गर्भाशय के ऊपर चौड़े भाग को फंडस कहा जाता है, यानी कि गर्भाशय का जो ऊपरी चौड़ा भाग है उसको फंडस कहते हैं। फंडस के कोणों पर अंडवाहिनी नलिकाएं पाई जाती हैं। जो ये वाला हिस्सा है ये फंडस कहलाता है। इसके जो दोनों किनारे हैं उनके यहाँ पर अंडवाहिनी नलिका पाई जाती है। अंडवाहिनी कहे या डिंबवाहिनी दोनों एक ही हैं, यानी कि जो अंडाशय अंडाणु का निर्माण करने वाली नलिकाएं जिससे अंडाणु आगे की ओर पहुंचता है। निषेचित डिंब का विकास गर्भाशय के अंदर ही होता है, यानी कि वह अंडाणु जो कि शुक्राणु से मेल कर चुका होता है तो उस निषेचित अंडाणु का जो है उसका जो एक तरीके से रोपण जो कहा जाए गर्भाशय के अंदर होता है, जो कि शिशु जन्म के लिए आगे की ओर जरूरी होता है। रजोधर्म या ऋतुस्राव की क्रिया में भी इसी से होती है, यानी कि जो हमारी डिंबवाहिनी नलिकाएं हैं इनके अंदर अंडाशय से आने वाला, अंडाशय के अंदर अंडाणु का निर्माण होता है। ये अंडाणु जो है हमारी अंडवाहिनी नलिकाओं में प्रवेश करते हैं और अंडवाहिनी नलिकाओं में प्रवेश करने के बाद अगर उसका रोपण शुक्राणु से हो गया तो वो हमारे गर्भ के अंदर ही ठहर जाता है और शिशु निर्माण में अपना योगदान देता है। अगर उसका जो रोपण शुक्राशय से नहीं, शुक्राणु से नहीं हुआ तो वो अंडाणु जो है हमारी अंडवाहिनी नलिकाओं से होता हुआ हमारे शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। गर्भाशय की जो पेशियां हैं वो प्रसव के समय, प्रसव यानी कि डिलीवरी का जो समय होता है उस समय वो संकुचन, संकुचित होती है और प्रसारित होती है। संकुचित यानी कि वो सिकुड़ती है और प्रसारित यानी कि वापस फैलती है और ऐसी स्थिति उत्पन्न करती है कि वह शिशु को जन्म के लिए एक योगदान देती है और उस भ्रूण को योनि के माध्यम से शरीर से बाहर निकालने में अपना पूरा पूरा योगदान देती है। अगर सामान्य तौर पर देखा जाए जो गर्भाशय की लंबाई है वो 9 सेंटीमीटर होती है। इसकी जो लंबाई है वो 9 सेंटीमीटर है और इसकी जो चौड़ाई अगर देखी जाए तो वो 5 सेंटीमीटर के करीब होती है।
और इसकी जो दीवार है उसकी दीवार का जो अगर देखी जाए तो उसका दीवार जो है दो से दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर के करीब इसकी दीवार होती है, चौड़ी होती है। इसका जो वज़न है, अगर इसका वज़न देखा जाए जो चालीस से पचास ग्राम के करीब होता है, इसका जो वज़न है चालीस से पचास ग्राम है। गर्भाशय के जो अंतिम माह में गर्भाशय का गर्भावस्था का जो अंतिम माह है यानी कि नौ माह का जो स्थिति होती है उस समय जो गर्भाशय का प्रसार है करीब छः से सात गुना अधिक हो जाता है। यानी कि यूँ कहा जाए कि जब एक शिशु पूरा आकार माँ के गर्भ में ग्रहण कर लेता है, यानी कि एक शिशु का विकास हो जाता है और नौ माह की अवधि अगर देखी जाए तो नौ माह की अवधि जब शिशु का जन्म होना होता है तो उस समय जो ये गर्भाशय है अपने आकार का छः से सात गुना अधिक फैल चुका होता है और तभी एक सूक्ष्म निषेचित जो डिंब है वो एक पूर्ण शिशु का रूप ग्रहण कर पाता है। अब अगर गर्भाशय की जो रचना देखी जाए तो गर्भाशय की रचना के अंदर आ, कई भाग होते हैं जिनको तीन तहों से मिलकर बने होते हैं। जो सबसे पहले गर्भाशय की जो दीवार है वो मांसपेशियों की बनी हुई है और जो गर्भाशय के जो आंतरिक अगर हिस्सा हम देखा जाए तो ये तीन तहों के अंदर बटा हुआ रहता है। जिसमें पहला जो हिस्सा है वो है पेरीमेट्रियम, यानी कि जो गर्भाशय का गर्भाशय की रचना अगर देखें हम, गर्भाशय की रचना पहला जो है वो है पेरीमेट्रियम। अगर पेरीमेट्रियम को देखा जाए तो ये हमारे जो गर्भाशय का जो सबसे बाहरी हिस्सा है, यानी कि यूँ कहा जाए जो ये गर्भाशय का सबसे बाहरी हिस्सा है ये पेरीमेट्रियम है। यह गर्भाशय की जो बाहरी दीवार बनाने का कार्य करती है, इसे पर्युदली भी कहा जाता है। और अगर देखा जाए तो गर्भाशय में विभिन्न भागों पर यह असमान रूप से वितरित होती है। इसका जो अग्रभाग में पेरिटोनियम फंडस के ऊपर तथा गर्भाशय के बॉडी तक यह फैली रहती है और जो ये पार्श्व भाग में यह गर्भा पार्श्व भाग में पेरिटोनियम केवल फंडस भाग को ही घेरे रहती है। और अगर देखा जाए तो पेरीमेट्रियम जो है गर्भाशय नली को के साथ में मिलकर एक दोहरी तह बनाती है, यानी कि डबल झिल्ली का निर्माण करती है, जिसे चौड़ स्नायु के नाम से भी पुकारा जाता है। अब अगर देखा जाए जो गर्भाशय की रचना में दूसरा है हिस्सा, उसको कहा जाता है मायोमेट्रियम।
मायोमेट्रियम जो है वो पेरीमेट्रियम के ठीक अंदर की जो दीवार है उसको मायोमेट्रियम कहा जाता है। ये जो हिस्सा है वो मायोमेट्रियम है, सिर्फ ये वाला हिस्सा, इन दोनों के बीच वाला जो हिस्सा है। मायोमेट्रियम गर्भाशय की दीवार का जो मध्य भाग है ये होता है, और ये सबसे अधिक अगर जो मोटा भाग कहा जाए वो यही है। और यह जो बना जो है यह अरेखित जो पेशियां है उनसे मिलकर बना हुआ रहता है। इन्हीं अरेखित पेशियों के साथ में यह अवकाशी जो ऊतक होते हैं और रक्त वाहिनियां हैं और तंत्रिका सूत्र हैं वो इनके साथ में हमेशा मिले हुए रहते हैं। यानी कि यूँ कहा जाए कि इन इनके अंदर रक्त वाहिनियों का एक जाल बिछा हुआ रहता है। अब मायोमेट्रियम के जो अंदर का जो हिस्सा है, अंदर की जो परत है वो है एंडोमेट्रियम। जो हमारी तीसरी रचना है गर्भाशय की वो है एंडोमेट्रियम। तीन तरह हैं एंडोमेट्रियम। यह जो गर्भाशय का सबसे भीतरी हिस्सा जो कहा जाता है यही होता है। अगर इसकी रचना देखी जाए तो ये थोड़ी स्तंभाकार आच्छादक ऊतक की बनी हुई रहती है और इसमें म्यूकस हमेशा स्रावित रहता है जो कि इसको गीला बनाए रखता है। और साथ ही ग्रीवा कैनास को ऊपर की ओर अगर देखा जाए तो दो बटा तीन भाग म्यूकस मेम्ब्रेन से स्तरित बनता रहता है इसमें। और जो नीचे का इसका हिस्सा है वो एक बटा तीन भाग जो शल्की उपकला है उनसे आच्छादित होता है। और जो एंडोमेट्रियम है वो गर्भाशय स्तर भी के नाम से भी जाना जाता है। अब हमारा जो महिलाओं के जो दूसरे अंग है, अभी तक जो हमने पढ़ा वो गर्भाशय था सबसे पहला। गर्भाशय के बाद में दूसरा स्थान आता है, जो अंग है वो है अंडवाहिनी या डिंबवाहिनी। अंडवाहिनी नलिका या डिंबवाहिनी नलिका। अंडवाहिनी नलिकाओं की अगर संख्या देखी जाए तो महिलाओं के प्रजनन अंग में दो रहती हैं। इनकी जो संख्या है वो दो है। इधर की तरफ भी पाई जाती है, इधर यानी कि दाईं ओर भी एक अंडवाहिनी पाई जाती है और बाईं ओर भी एक अंडवाहिनी पाई जाती है। गर्भाशय के ऊपर अंड ग्रंथि के दोनों ओर, एक दाईं ओर तो दूसरी बाईं ओर ये उपस्थित रहती हैं। इसकी जो लंबाई है कम से कम 100 से 125 सेंटीमीटर के करीब होती है। और ये जो नली है वो खोखली नली होती है जिसका एक सिरा गर्भाशय में खुलता है। अब ये जो नली है इसका एक सिरा गर्भाशय की ओर खुल रहा है और जो दूसरा हिस्सा है उसका तुम्बिका के अंदर खुलता है।
अंडवाहिनी नलिका को भी चार भागों में बांटा गया है। सबसे पहला जो हिस्सा उसका होता है वायु कोष्ठिका, दूसरा इसका हिस्सा है वो है तुम्बिका, और जो तीसरा है वो संयोजक, और चौथा जो है वो है अंतराकाशी इसके हिस्से होते हैं। और जो वायु कोष्ठिका है वो सबसे बाहर वाला भाग है जिसमें अंगुली के समान अनेक उभार होते हैं। ये जो हिस्सा है ये अंगुलियों के समान जो उभार पाए जाते हैं इनको वायु कोष्ठिका कहा जाता है। ये वाला हिस्सा वापस हो जाएगा तुम्बिका। तुम्बिका सबसे लंबा भाग है, इसकी दीवार पतली होती है, लचीली होती है। अंतराकाशी सबसे छोटा और संकरा भाग होता है तथा इसका संबंध हमेशा गर्भाशय से बना हुआ रहता है। आगे का जो हिस्सा है वो है अंतराकाशी का, जिसका संबंध सीधा गर्भाशय से होता है। अंडवाहिनी नलिका के जो कार्य हैं वो पहला कार्य जो है, अंडवाहिनी नलिका डिंब या अंड को हमेशा अंड ग्रंथि से गर्भाशय की ओर लाती है और ये जब लाया जाता है तो उसमें क्रमानुकुंचन गति होती है, यानी कि वो फैलती है और सिकुड़ती है। इस तरह की गति होने से जो अंडाणु है या अंड है वो अंडाशय से होता हुआ अंडाशय अंडवाहिनी नलिका के अंदर प्रवेश करता है। दूसरा इसका जो कार्य है, अंड ग्रंथि में अंडाणु परिपक्व कभी भी नहीं होता है, अतः यह डिंब या अंड को परिपक्व करने में अपनी सहायता प्रदान करती है। यानी कि जो अंडाणु अंडाशय के अंदर अंडाणु बना वो अंडाणु जो है अपरिपक्व है। यहाँ से ये अंडाणु जब संकोचन के माध्यम से अंडवाहिनी नलिका के अंदर पहुंचेगा तो अंडवाहिनी नलिका उसको परिपक्व करने में अपना पूरा पूरा योगदान देगी। अभी तक जो अंडाणु है वो अपरिपक्व है, लेकिन अंडवाहिनी नलिका में आने के बाद में वो परिपक्व हो जाता है। अंडवाहिनी नलिका की आंतरिक बनावट में रोमिका पाई जाती है। रोमिका डिंब या अंड को अंडवाहिनी में पहुंचाने में सहायता प्रदान करते हैं। यानी कि जो अंडवाहिनी नलिका इनके अंदर रोम के समान संरचना होती है जो इस अंडाणु को अंडवाहिनी नली के अंदर पहुंचाने में अपना पूरा योगदान देते हैं। अंडवाहिनी की आंतरिक स्तर श्लेष्मा का स्राव करती है। ये श्लेष्मा अंडाणु और शुक्राणु की गति के लिए आवश्यक है। यानी कि जो अंडवाहिनी नलिका है इनके अंदर एक तरल पदार्थ हमेशा स्रावित होता है, एक स्राव निकलता है। जो यूँ कहा जाए कि अंडाशय से अंडाणु को गर्भ अंडवाहिनी नलिका में आने और शुक्राणु को भी उसके अंदर गति करने के लिए जो एक गति की आवश्यकता होती है, चिकनाहट की आवश्यकता होती है, वो उसे स्राव के माध्यम से मिलती है ताकि ये दोनों आगे की ओर बह सके, आगे की ओर जा सके, गति कर सके।
सामान्य तौर पर अंडाणु का निषेचन अंडवाहिनी नली में ही होता है। यहाँ से निषेचित अंडाणु गर्भाशय की ओर बढ़ता है, यानी कि जब अंडाणु अंडवाहिनी नलिका के अंदर पहुंचा, वहां आकर वो परिपक्व हो गया। परिपक्व होने के बाद अगर शुक्राणु वहां पहुंच जाते हैं तो वो अंडाणु और शुक्राणु दोनों मिलकर निषेचित हो जाते हैं और निषेचित होने के पश्चात उस अंडाणु को महिला के गर्भाशय के अंदर ही स्थित कर दिया जाता है, यानी कि वो वहीं पर रुक जाता है। इसे निषेचित अंडाणु की गर्भाशय में विस्थापन की क्रिया जो होती है वो सगर्भता कहलाती है, यानी कि अंडाणु का गर्भाशय की दीवार से जुड़ना प्रेगनेंसी कहलाता है। सगर्भता ये के 40 सप्ताह बाद यानी कि 280 दिन का जो पीरियड रहता है, या यूँ कहा जाए कि जो 9 माह का समय है, उस समय में ये अंडाणु जो परिपक्व अंडाणु है जो शुक्राणु से निषेचित हो चुका है वो एक भ्रूण का रूप ग्रहण कर लेता है, यानी कि ऐसा कहा जाए कि वो एक शिशु का रूप ग्रहण कर लेता है, जो कि एक शिशु के रूप में जन्म लेता है। लेकिन अगर कुछ कई बार ऐसी स्थिति भी उत्पन्न हो जाती है कि जो निषेचित डिंब है वो गर्भाशय में ना पहुंचकर अंडवाहिनी नलिका में ही रुक जाता है और वहीं पर अपनी जगह बना लेता है और धीरे-धीरे वो शिशु निर्माण की ओर चल देता है। तो ये जो डिंब होता है वो बहुत ही खतरनाक रहता है, क्योंकि ऐसी स्थिति में अगर तुरंत उसको बाहर ना निकाला जाएगा तो ये अंडवाहिनी नलिका को फाड़ देगा, यानी कि उसके फटने की जो आशंका रहती है और ऐसी स्थिति में गर्भपात करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसमें जो निषेचित डिंब है गर्भाशय की ओर ना बढ़कर अंडवाहिनी नलिका में अगर रुक जाए तो ऐसा गर्भाधान जो है वो खतरनाक कहा जाता है, क्योंकि ये जानलेवा भी होता है, जो कि 8 से 10 सप्ताह के भीतर अंडवाहिनी नलिका के फट जाने की संभावना भी इसमें रहती है। इसलिए गर्भपात करवाना यानी कि एबॉर्शन करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जो गर्भाशय के अंदर ही डिंब का निर्माण होगा वहीं पर उसको भ्रूण की आगे के निर्माण की प्रक्रिया होगी। अगर कई बार ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है कि डिंब नलिका या अंडवाहिनी नलिका में हो जाए तो ऐसी स्थिति में गर्भपात करवाना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। अगला जो अंग है वो है अंडाशय। अंडाशय प्रत्येक डिंब वाहिनी या अंडवाहिनी नलिका के स्वतंत्र सिरे पर पाए जाते हैं। ये जो डिंब वाहिनी नलिका है जिसको हम आसानी से देख सकते हैं, इस नलिका का जो स्वतंत्र सिरा है उस सिरे पर अंडाशय जो पाया जाता है। ये जो इसका स्वतंत्र सिरा है, इसके जो सिरे पर ये हमारे जो महिलाओं में अंडाशय है, इसका जो आकार देखा जाए तो बादाम के आकार का ये होता है और भूरे रंग की रचना भी इसकी होती है, जिन्हें अंडाशय या अंड ग्रंथियां हैं या डिंब ग्रंथियों के नाम से पुकारा जाता है। अगर इसको देखा जाए तो ये महिलाओं के जो श्रोणी का जो भाग होता है उसमें ये आ, उसकी दीवार के पार्श्व भाग में ये पाए जाते हैं और गर्भाशय के दोनों ओर ये पाए जाते हैं। ये जो महिलाओं में गर्भाशय की स्थिति है इस गर्भाशय के दोनों और एक इधर की ओर और एक इधर की ओर दोनों ओर अंडाशय पाए जाते हैं। प्रत्येक अंडाशय की अगर लंबाई देखी जाए तो 2.5 से 3.5 सेंटीमीटर होती है और इनकी चौड़ाई जो है वो 2 सेंटीमीटर होती है और इनकी जो मोटाई है, इनकी मोटाई है एक सेंटीमीटर के करीब होती है। प्रत्येक अंडाशय ऊपर की ओर गर्भाशय से अंडाशय की स्नायु तथा पीछे की ओर चौड़ी स्नायु है, उनसे चौड़ स्नायु के द्वारा जुड़ा हुआ रहता है। चौड़ स्नायु को मेजो ओवेरियन भी कहा जाता है। मेजो ओवेरियन के द्वारा ही जो रक्त तथा तंत्रिकाएं हैं वो अंडाशय में पहुंचती हैं। ये रक्त वाहिनियाँ जो है वहाँ पर एक जाल के रूप में बिछी हुई रहती हैं और इन्हीं रक्त वाहिनियों से अगर देखा जाए तो ऑक्सीजन और पोषक तत्व जो है वो अंडाशय में पहुँचते हैं और अंडाणु को पोषण प्रदान करने का कार्य करते हैं। अंडाशय भी जो है वो दो स्तर का बना हुआ रहता है। पहला जो हिस्सा रहता है इसका वो है मेड्यूला, दूसरा हिस्सा जो इसका है वो है कॉर्टेक्स। मेड्यूला जो है वो तंतु ऊतक और रक्त वाहिनियों और तंत्रिकाओं का बना हुआ रहता है, इनके बीच का ये स्तर है। कॉर्टेक्स सबसे बाहरी भाग है, यूँ कहा जाए कि बाहर की ओर होता है, जो कि मेड्यूला को अपने आप में घेरे रखता है और मेड्यूला को बाहर से जोड़े रखकर उसको आवटित रखता है। यह जो है वो एक संयोजी ऊतक का बना हुआ रहता है। कॉर्टेक्स जो है वो संयोजी ऊतक का बना है जो कि मेडुला को घेरे रखता है, उसको एक आवरण बनाए रखता है। यह बहुत ही पतले महीन स्तर होता है और अगर देखा जाए कि इसी स्तर के नीचे जनक उपकला तथा महीन स्तर स्थित रहता है। जनक उपकला संयोजी ऊतक को सम्मिलित रूप से अगर देखा जाए तो स्ट्रोमा कहा जाता है। यही स्ट्रोमा जो है अंडाणु के विकास में अपनी पूरी पूरी योगदान देता है और स्ट्रोमा में ही ग्रेफियन पुटिकाएं पाई जाती हैं, जो कि अंडाशय में अनेक अंड कोशाएँ पाए जाते हैं। उनके निर्माण के लिए भी ये जनक उपकला जो है ये कोशिकाओं के द्वारा ही इनका संपन्न होता है। प्रत्येक अंडाशय के अंदर अगर देखा जाए तो स्ट्रोमा में हजारों अपरिपक्व अंड का निर्माण होता है। यानी कि अगर हम ये जो अंडाशय है इसके अंदर एक साथ में बहुत सारे अंड का निर्माण होता है, यानी कि अंडाणु का निर्माण होता है, जिन्हें प्राथमिक डिंब कोशिका के नाम से कहा पुकारा जाता है। ये प्राथमिक डिंब कोशिकाओं में से 400-500 अंडाणु ही परिपक्व हो जाते हैं। अंडाणु का जो विकास है बीच की कोशिकाओं या मध्यस्थ कोशिकाओं के द्वारा होता है तथा अंडाणु चारों ओर से छोटी-छोटी अंड कोशिकाओं के एक आवरण के द्वारा हमेशा घिरा हुआ रहता है और ये जो आवरण है उसको पुट्टिकीय कोशिकाओं के द्वारा उसको एक आवरण बनाए रखती है, इसलिए ये इस आवरण को पुट्टिका कोशिका भी कहा जाता है। ये पुट्टिकीय कोशिकाओं के द्वारा ही जो अंडाणु है उसका पोषण जो है वो पोषक तत्वों के द्वारा तथा ऑक्सीजन के द्वारा इसका पोषण होता है।
पुटिकीय कोशिकाओं के द्वारा ही अंडाणु को पोषण हमेशा प्राप्त होता है और संपूर्ण जो पुटिका समूह है उसको प्रारंभ पुटिका भी कहा जाता है। इन प्राथमिक पुटिकाओं में हमेशा निरंतर अगर देखा जाए तो कोशिका विभाजन का कार्य होता रहता है और जिसके फलस्वरूप जो अंडाणु के चारों ओर इन कोशिकाओं के बहुत से स्तर बनते रहते हैं, यानी कि आवरण बनते रहते हैं, जिसको मेम्ब्रेन ग्रेनुलोसा के नाम कहा जाता है। यह पुटिका अंड कोशिकाओं में भी निरंतर अगर देखा जाए तो वृद्धि होती रहती है और आगे जाके ये अंड जनन शुरू हो जाता है, यानी कि इनकी जब कोशिकाएं बढ़ती रहती हैं तो इनकी संख्याओं में भी वृद्धि होती है और आगे जाके ये अंड जनन की क्रिया के लिए उत्तरदायी होती हैं। और जो अंड जनन के फलस्वरूप कई बार ये होता है कि विकासशील जो डिंब है जब वो पूर्ण परिपक्व अंडाणु में परिवर्तित हो जाता है तो ये अंडाणु मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा के बीच में रिक्त स्थान हमेशा पाया जाता है और इसी रिक्त स्थान में पुटिकीय जो कोशिका है वो कोशिकाओं के विभाजन के कारण हमेशा ये रिक्त स्थान होता है। और इस रिक्त स्थान को अगर देखा जाए तो पुटिका अवकाश भी कहा जाता है। इसी अवकाश के अंदर पोषक तत्व युक्त द्रव हमेशा भरा रहता है जिसको पुटिका तरल कहा जाता है। अंडाणु इसी पुटिका तरल में मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा को कोशिकाओं से बनी एक वृंत पाई जाती है, उसके द्वारा ये लटकता हुआ हमेशा पाया जाता है। इस वृंत को डिस्कस प्रो, प्रोलिजेरस के भी के नाम से भी पुकारा जाता है। अगर महिलाओं में देखा जाए कि कई बार ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि अंडाणु है जो अंडाशय से बाहर निकलकर और जो पेरिटोनियल जो कैविटी है वहाँ चला जाता है और वहाँ से ये अंडाणु को बाहर निकाल दिया जाता है, यानी कि अंडक्षरण या अंडोत्सर्ग कहा जाता है। और ये जो क्रिया होती है वो मासिक धर्म की क्रिया कहलाती है, क्योंकि ये मासिक धर्म का मतलब होता है महिलाओं में होने वाला प्रत्येक 28 दिन के अंदर का ये जो चक्र होता है जो कि 6 से 7 दिन तक चलता है, जिसमें ये जो अब अंडाणु है इनको अंडोत्सर्ग करके बाहर निकाल दिया जाता है, जिनकी ज़रूरत नहीं होती है। अगर ये अंडाणु परिपक्व अंडाणु अगर अंडोत्सर्ग के पहले ही अगर निषेचित हो जाते हैं शुक्राणु के द्वारा तो गर्भाशय में ठहरकर गर्भ का निर्माण करते हैं और ऐसी स्थिति में जो मासिक धर्म का जो चक्र है वो वहीं पर रुक जाता है। अब हम देखेंगे अंडाशय के जो कार्य हैं। सबसे पहला जो अंडाशय का कार्य है वो है अंडाणु का निर्माण करना, उसका विकास करना एवं परिपक्व करना। अंडाशय दोनों ओर पाया जाता है महिलाओं में जो गर्भाशय के पास में, इसके अंदर हमेशा एक अंडाणु का निर्माण होता है और विकास होता है। यह ग्रेफियन पुटिका में चारों ओर मेम्ब्रेन ग्रेनुलोसा की का जो बहुस्तरीय एक आवरण होता है जिससे ये हमेशा ढका हुआ रहता है।
यह ग्रेफियन पुट्टिका परिपक्व होकर अंडाशय की दीवार तक हमेशा पहुंचती है। इसमें बहुत ज़्यादा तनाव होता है, जिसकी वजह से कई बार ये बाहरी आवरण टूट जाता है और जिससे जो परिपक्व जो ओवम है या यूँ कहा जाए अंडाणु है, वो बाहर की ओर निकाल दिया जाता है। यानी कि अंडोत्सर्ग करके अट्ठाईस दिन के अंदर होने वाली क्रिया है जो अंडोत्सर्ग के माध्यम से इन अंडाणुओं को बाहर कर देते हैं। अगला इसका जो कार्य है वो है एस्ट्रोजन हार्मोन का निर्माण करना। एस्ट्रोजन हार्मोन का स्राव ग्रेफियन जो पुटिका है उनके द्वारा किया जाता है। ये महिलाओं के जो आ, देखा जाए तो स्त्री जनन अंगों के अंदर होने वाले जो हार्मोन है जो कि स्त्री लक्षण को प्रकट करते हैं। आ, ये हार्मोन निरंतर स्ट्रोमा के इंटरस्टिशियल कोशिका तथा ग्रेफियन पुटिका के द्वारा निकलता है और जो रक्त परिसंचरण के दौरान रक्त में डाल दिया जाता है। यह हार्मोन स्त्री जनन जननेंद्रिय जो है उसके विकास में हमेशा सहायता करता है, यानी कि जो स्त्री जनन अंग हैं उनकी क्रियाशीलता को बनाए रखने में बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। यह लड़कियों को यौवनावस्था की ओर ले जाता है, यानी कि साथ ही ये एस्ट्रोजन जो है लड़कियों में जो महिलाओं के जो लक्षण हैं उनको दिखाने में बहुत ही आवश्यक है। जैसे कि ये जो लक्षण है वो स्तनों का विकास है, उनकी आवाज़ का पतला होना है, आ, उनके जो जनन अंग हैं उनके ऊपर बालों का आना, आ, साथ में उनके कमर वाले हिस्से का चौड़ा होना और दुग्ध ग्रंथियों का विकास होना, इन सारे जो कार्यों में ये जो हार्मोन है अपना पूरा योगदान देते हैं। अगला इसका जो कार्य है वो है प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का स्राव करना। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन जो है वो कॉर्पस ल्यूटियम से इसका जो स्राव जो है वहाँ से होता है, एलएच के माध्यम से कहा जाए तो यह गर्भ को रोक कर रखता है, यानी कि जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है वो गर्भ को ठहरने में योगदान देता है, यानी कि एक बार गर्भ ठहरने पर उसको वहीं पर नियमित रूप से व्यवस्थित करके रखता है। अगर ये हार्मोन सही प्रकार से कार्य नहीं करता है, या यूँ कहा जाए कि ये हार्मोन की अगर क्रियाशीलता सही प्रकार से ना हो, क्रियाशील ना हो, तो ऐसी स्थिति में गर्भपात होने की संभावना हो सकती है। गर्भपात यानी कि गर्भ का गिर जाना जैसी समस्या भी देखी जा सकती है। यह प्रसव के दौरान योनि द्वार और अन्य जो जनन अंगों को फैलाने का कार्य करता है, यानी कि जो डिलीवरी का समय होता है उस समय जो आ, महिलाओं के जो जनन अंग हैं उनको फैलने और शिशु जन्म को आ, जो प्रोत्साहित करने में सहायता प्रदान करता है, ताकि वो अंग फैल जाए और उसके फैलने की वजह से शिशु को आगे की ओर धक्का मिलता है, उसके जन्म में आसानी बनाता है। यह गर्भाशय को पतला करता है, मुलायम बनाता है, साथ में उसको हमेशा चिकना बनाए रखता है, जिससे जो निषेचित अंडाणु है वो आसानी से गर्भाशय में पहुंचकर विस्थापित हो जाता है, यानी कि वहां पर ठहर जाता है।
जो अगर देखा जाए प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है, यह अगर देखा जाए तो स्त्रियों के अंदर उसके जो गर्भ को ठहरने में तो सहायता देता ही है, साथ में गर्भ का पूरा निर्माण हो जाने पर, विकास होने, हो जाने पर नौ माह की जो स्थिति होती है उस समय जो उसके जो गर्भ वाले हिस्से में जो उन अंगों का अगर देखा जाए फैलाव को भी नियंत्रित करता है ताकि वो आसानी से फैल सके। साथ में ही ये उनको चिकनाहट प्रदान करता है, तरलता बनाए रखता है ताकि शिशु को भी आगे बढ़ने में सहायता मिले और शिशु का जो जन्म है वो आसानी से हो सके, ताकि जो ये अंग है वो फैलते हैं, सिकुड़ते हैं, फैलते हैं, सिकुड़ते हैं, ये प्रक्रिया होती रहती है और उन्हीं के इसी तरीके फैलाव की वजह से उस शिशु का जो जन्म है उसको आसानी से पूरा किया जा सके। अगला अभी तक ये हमने पढ़ा जो महिलाओं के जो आंतरिक प्रजनन अंग हैं उनके बारे में हमने पढ़ा। अब इसी से संबंधित हम पढ़ते हैं कि महिलाओं में होने वाला ऋतुस्राव, ऋतुस्राव जिसको हम मासिक चक्र भी कह सकते हैं, यानी कि महिलाओं में होने वाले प्रत्येक 28 दिन के अंदर एक चक्र चलता है जिसमें महिलाओं के शरीर से जो देखा जाए परिपक्व अंडाणु हैं उनको बाहर की ओर निकाला जाता है। यानी कि यूँ कहा जाए कि उनको सात से सात दिन के अंदर होने वाली एक प्रक्रिया है जो सात दिन तक चलती है, जो कि परिपक्व अंडाणु को महिलाओं के शरीर से बाहर निकालती हैं, जिसको मासिक चक्र के नाम से जाना जाता है। इसी को ऋतुस्राव भी हम कह सकते हैं। मासिक चक्र यानी कि 28 दिन एक माह में होने वाली प्रक्रिया। अब जो ये मासिक चक्र है वो 6 से 7 दिन तक चलता है। प्रत्येक स्त्री के गर्भाशय से अगर देखा जाए तो रक्त, श्लेष्मा, निषेचित अनिषेचित अंडाणु, श्वेत रक्त कणिकाएं और इत्यादि का स्राव जो होता है प्रति माह 28 दिनों की अवधि में होना संभव होता है, जिसको हम कई नामों से पुकारते हैं, जैसे कि ऋतुस्राव है, मासिक चक्र है या फिर रजोधर्म है। ये इसके तीन नाम हैं जिनसे हम इसको पुकार सकते हैं। या फिर माहवारी भी इनको कहा जा सकता है, माहवारी।
माहवारी यानी कि माह में होने वाली, माह के हर माह में होने वाला ये एक स्राव है। यह चार छः से सात दिन तक चलने वाला एक चक्र होता है। ऋतुस्राव 12 से 14 वर्ष की आयु होने पर महिलाओं में शुरू हो जाता है। अगर देखा जाए तो 12 से 14 वर्ष की स्थिति आने पर महिला के अंदर या स्त्री कहा जाए तो लड़कियों में होने वाला 12 से 14 वर्ष की उम्र में ये चक्र जो है वो शुरू हो जाता है, जो कि 48 से 50 वर्ष की स्थिति आने पर अपने आप रुक जाता है। परंतु अगर देखा जाए कि सगर्भता की स्थिति है या गर्भधारण की स्थिति है, सगर्भधारण का मतलब होता है प्रेगनेंसी के समय या गर्भरोपण के समय यह जो चक्र है वो रुक जाता है। प्रेगनेंसी में यह चक्र पूरी तरीके से बंद हो जाता है और बाद में जो है वो शिशु के निर्माण में अपना पूरा योगदान देते हैं। जब अंडाणु का शुक्राणु द्वारा निषेचन नहीं हो पाता है तो प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन है वो पीयूष ग्रंथि की क्रियाशीलता को हमेशा घटा देता है, जिससे कि ल्यूटिनाइजिंग जो हार्मोन है, एलएच हार्मोन होता है, यानी कि ल्यूटिनाइजिंग एक हार्मोन है। ये जो ल्यूटिनाइजिंग जो हार्मोन है उसका स्राव कम होने लगता है और इस हार्मोन के कम स्रावित होने से गर्भ में जो रक्त, गर्भाशय में जो रक्त संचार है वो हमेशा बढ़ जाता है, ब्लड जो ट्रांसपोर्ट है वो क्रिया बढ़ जाती है और जो श्लेष्मिक कला होने से गर्भाशय में रक्त भर जाता है और अधिक रक्त संचार से श्लेष्मिक कला फट जाती है और वह ऋतुस्राव की अवधि से होकर हमारे योनि से बाहर निकलना शुरू हो जाता है। या यूँ कहा जाए कि जब ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का स्राव कम होगा तो ऐसी स्थिति में जो हमारे शरीर में जो रक्त का संचार हो रहा है वो रक्त जो है अधिक मात्रा में हमारे शरीर से बाहर निकाल दिया जाएगा, यानी कि श्लेष्मिक कला के फटने की वजह से ये जो जमा रक्त है वो महिलाओं में 28 दिन के बाद में बार-बार निकलना शुरू होता है, जो कि 6 से 7 दिन की प्रक्रिया के पश्चात उसको शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। इसको हम कहते हैं ऋतुस्राव यानी कि मासिक चक्र। तो अभी तक हमने पढ़ा कि महिलाओं के जो आंतरिक प्रजनन हैं, उनके प्रजनन अंग हैं उनके बारे में पढ़ा और महिलाओं में होने वाला ऋतु चक्र, ऋतुस्राव या मासिक चक्र इनके बारे में पढ़ा। अभी तक आपको इसके बारे में कोई भी कन्फ्यूज़न है, कोई क्वेरी है तो आप इस नंबर पर क्वेश्चन कर सकते हैं। Thank you.